दोस्तों, अगर आपके नाम पर एक Aadhar card है तो आपके Aadhar card के साथ आपका कौन सा mobile number link है, आप उसको online कैसे चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके Aadhar card पर आपका कोई भी mobile number link नहीं है या तो आपके Aadhar card के साथ ऐसा कोई mobile number link है जिसको आप चेंज करके दूसरे एक mobile number को अपडेट करना चाहते हैं तो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो पर मिलने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज एंड तक का देखते रहिएगा। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगे, अभी तक आपने इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस घंटी को बजा लीजिए और आने वाली नई वीडियो की मजा लीजिए। तो दोस्तों, इसके लिए तो सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन का कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च बार में टाइप करना है my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot I N, ठीक है। सिंपली आपको ये टाइप करना है और यहाँ से आपको सर्च कर देना है। तो यहाँ पर Aadhar card का जो नई पोर्टल है ये पोर्टल ओपन हो जाएगा और इस पोर्टल का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पोर्टल पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा वेरीफाई ईमेल एंड मोबाइल, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके Aadhar card के साथ अगर आप mobile number को चेक करना चाहती है तो यहाँ पर सबसे पहला वाला ऑप्शन को आप चूज करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ देखने को आपको मिलेगा वेरीफाई mobile number और यहाँ पर अगर आप ये चेक करना चाहते हैं कि आपके Aadhar card के साथ कौन सा ईमेल आईडी लिंक है तो यहाँ पर आप टिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चेक करने वाला हूँ mobile number को, तो यहाँ पर मैं टिक लगा देता हूँ। उसके बाद में आपका जो Aadhaar number है उसे Aadhaar number को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको जो भी mobile number लगता है कि ये mobile number आपके Aadhar card के साथ लिंक है तो इस mobile number को आप यहाँ पर डालेंगे। और यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चे को आप यहाँ पर सेम टू सेम टाइप करेंगे और यहाँ पर आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं अपना Aadhaar number और mobile number डालकर चेक कर लेता हूँ कि ये mobile number मेरे Aadhar card पर लिंक है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना Aadhaar number भी डाल दिया, mobile number भी डाल दिया और यहाँ पर मैंने कैप्चा भी डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सेंड ओटीपी पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर दिख रहा है the mobile number you have entered does not match with our record, ठीक है। यानी कि ये जो mobile number मैंने डाला है ये mobile number मेरी Aadhar card के साथ लिंक नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस mobile number को चेंज करके एक दूसरा mobile number को डालकर देखता हूँ कि ये mobile number मेरे Aadhar card पर लिंक है या नहीं। तो यहाँ पर मैंने mobile number को चेंज कर दिया। तो यहाँ पर मैं सेंड ओटीपी पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मुझे दिखा रहा है the mobile number you have entered is already verified with your record, ठीक है। यानी कि ये जो mobile number मैंने डाला है ये mobile number ही मेरी Aadhar card पर लिंक है, ठीक है। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर अगर आपको ईमेल आईडी को पता करना है तो यहाँ पर आप टिक करेंगे और यहाँ पर आप ईमेल आईडी डालकर आप चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा ईमेल आईडी आपके Aadhar card के साथ लिंक है।
और दोस्तों, अगर आपके Aadhar card के साथ कोई भी mobile number link नहीं है या तो ऐसा कोई mobile number link है जो mobile number को आप चेंज करना चाहती है तो इसके लिए दोस्तों online ऐसा कोई भी सुविधाएं नहीं है। इसके लिए आपको कोई भी सेवा केंद्र पर जाना होगा, क्योंकि दोस्तों mobile number को चेंज करने के लिए आपकी फिंगरप्रिंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। बिना फिंगरप्रिंट से आप अपने mobile number को चेंज भी नहीं कर पाएंगे और आप कोई भी एक mobile number को अपडेट भी नहीं कर पाएंगे। इसके लिए तो आपको कोई भी एक नज़दीकी सेवा केंद्र पर जाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस घंटी को बजा लीजिए और अपने दिल के प्यारे प्यारी मीठी मीठी बातों से कमेंट बॉक्स को सजा दीजिए। तो दोस्तों फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, होगी कुछ नई नई बात। चलता हूँ, thank you so much and good bye.